अगर आप किसी भी teaching exam की त्यारी कर रहे हैं तो ये classes आपके लिए most most important है इसलिए अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लें bell icon पर press कर all notification को आप own कर दें ताकि जब भी कोई class upload हो आपके पास सबसे पहले पोचे अगर आपको किसी तरह का कोई doubt है कोई issue है कुछ पूछना चाते हैं तो आप इस contact number पर whatsapp कर सकते हैं जात में जो telegram group है उसको भी आप join कर लीजिएगा telegram group का जो link है वो आपको video के description में मिल जाएगा तो आप वहाँ पे जाके join कर लीजिए अगर आप वहाँ से नहीं कर पाते हैं join तो आप इस contact number पर message कर देना मैं आपको personally जो link है वो share कर दूँगा तो चलिए फिर start करते हैं देखिए आज की जो हमारी class है वो English की class number 14 है जिसमें मैं आपको previous year यानकि पिछले papers के अंदर आई हुई 50 plus जो आपके most important spellings है ना वो मैं आपको कराने वाला हूँ तो आप यकीन मानिए ये बहुत ही genuine matter है ये आपके लिए best content है सबी papers के अंदर जो आई हुई spellings है ना मैं वो आपको provide कर वा रहा हूँ और इनसे भार आपको प्यार्ट के exam हुए है उनकी social science को देखा है मैंने ठीक है तो अब तक मैं आपको जो matter करवा चुका हूँ ना एक single question भार नहीं है और हभी तो हमारा syllabus बचा हुआ है जो मैं आपको बहुत जल्द ही जल्द complete करवा रहा हूँ तो आप यकीन मानिए जो जो subject मैं आपको करवा द जाएंगे कि sir एक single question आपका भार नहीं था तो इसलिए मैं बहुत जादा hard work कर रहा हूँ आप इन चीजों को serious लेजिए बस सिर्फ और सिर्फ आपको इतना करना है जादा से जादा चीजों को revise कीजिए ठीक है तो आप इस चीजों को समझे चलिए फिर आज की session को start करते हैं उलका पिंड तो आपको याद रखना है spelling क्या होगे आपकी M-E-T-E-O-R आपको याद रखनी है और देखिए चाहिए आपकी spellings हो चाहिए आपके idiom phrases हो इनको याद रखने का सबसे best तरीका है इनको आप लिखके देखिए mainly especially जो आपके spellings है ना इनको तो आप 100% लिखके आप तीन से चार बर लिखके देख लेते हैं ना एक spelling को तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ आपके mind में से नहीं निकलेगी और ये आपके previous year है और आपके फिर से repeat होंगे ये भी आप समझ लेना ठीक है मैं आपको बाद में जो practice set करवाँगा ना तो उस समय मैं आपको आपके पास समय है ठीक है अगर आप मानते हैं ना बात तो आपको paper के अंदर खुद से ही result देखने को मिलेगा देखना आप आगे बढ़ते हैं अब इसका मतलब क्या होता है तो मतलब होता है इसका भहू रूप दर्शक यह की ज़्यादा चीज्जों को दिखाता है ठीक है जिसके बहुत ज्यादा रूप हों भहू रूप दर्शक तो इसको बलता है कलेडियो स्कोप स्पेलिंग क्या होगी आपको लिखने देखनी हैं K A L I D O S C O P E ठीक है कलेडियो स्कोप आपको याद रखनी है ठीक है और मैं आपके साथ में बार बार लिखने इसलिए ही दिखा रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है लिखने से ही यह याद होंगी तो K-A-L-E-I-D-O-S-C-O-P-E के लिए डियो स्कोब आपको याद रखना है आगे बढ़ते हैं नील ठीक है K-N-E-E-L और नील क्या मतलब होता है क्या मतलब होता है घुटने टेकना K-N-E-E-L नील आपको याद रखना है आगे बढ़ते हैं जर्सी अब यहाँ पर स्पेलिंग में गलती पता क्या करते हैं J-E-R-S ठीक है S तक भी ठीक है यहाँ पर या तो C-Y कर देंगे जर्सी के अंदर या S की जगए C लगा देंगे कि J-E-R-C-E-Y जर्सी तो जो आपका गलत हो जाएगा जर्सी के स्पेलिंग हो कि आपकी J-E-R-S-E-Y तो यहाँ पर S आएगा C नहीं आएगा आप याद रखना यहाँ पर जो maximum गलती होती है ना S की जगए हम C लगा देते हैं और उस समय हमें समझ में भी नहीं आता तो मैं आपको यह भी बता रहाँ साथ में कि maximum जो गलती होने के chances है ना वो कहाँ पर है तो आप इस चीज़ों को याद रखना जर्शिक स्पेलिंग क्या होगी J-E-R-S-E-Y ठीक है ना कि आपकी J-E-R-C-Y C नहीं लगेगा याद रखना आप S लगेगा याद रखनी ठीक है आगए बठते हैं Jaskin जर्श में भी बोल सकते हैं तो जर्श मीन जो होते हैं वो ध। एक जर्णी दार पोदा इसका क्या मतल Bj बहता आ है जर्य यार्णी वों पोदा जिषे क्या हो जर्णी हूँ काटेदार जाडिया हूँ तो उसको हम जैसमेन बोलते हैं ठीक है अब इसकी spelling क्या है आप देख सकते हैं जे डबल एस ए एम आई एन ए ठीक है जैसमेन जे डबल एस ए एम आई एन ए आपको याद रखनी है आगे बढ़ते हैं repetition अब repeat की spelling तो आपको पता है तो अब आगे आपका repetition और repetition का मतलब है किसी भी चीज़ को repeat करना बार बार करना यानकि उसका धोराओ करना उसको धोराना और spelling क्या होगी आपको लिख के देखनी है repetition आपको याद रखना है ठीक है आगे देखिए जिसको हम देशी भासा में बोल देते हैं कोटा तो कोटा की spelling क्या होती है क्याओ U-O-T-A कोटा ठीक है आपको याद रखना है दुबार लिख देता हूं मैं क्याओ U-O-T-A quarterly आप याद रखिए आगे बढ़ते हैं आगे आगे आता है आपका quarterly हम इसको normal language में डारेक्टर बोलते हैं quarterly लेकिन होता है आपको याद रखना है क्याओ U-A-R-T-E-R-L-Y जिसको बोलते हैं त्रेमासिक ठीक है क्यानिकि मैने में तीन बार याद रखना है क्याओ U-A-R-T-E-R-L-Y याद कि यहाँ पे है ना maximum गलती क्या होती है यहाँ पे यह आर लगाना बोल जाते हैं डारेक्ट आम इसको quarterly लिख देते हैं क्याओ U-A-T-E-R-L-Y लेकिन यहाँ पे बीच में आपका आर भी आएगा quarterly आपको याद रखना है क्याओ U-A-R-T-E-R-L-Y quarterly ठीक है याद रखिया आप आगे बढ़ते हैं पेन्यूरी प-E-N-U-R-Y और पेन्यूर में आपको पहले भी करा चुका हूँ जिसका मतलब मैंने क्या पताया था गरीबी तो इसका मतलब भी क्या होगा आपका गरीबी होना यारकि गरीब होना प-E-N-U-R-Y आपको याद रखना है दुबारा लिख देता हूँ मैं प-E-N-U-R-Y और यह most important spelling से आप याद रखियेगा आगे बढ़ते हैं पैवेलियन पैवेलियन का मतलब क्या होता है मनडप होता है इसका मतलब स्पैलिंग क्या होगी आपकी P-A-V-I-L-I-O-N क्या हो आपको याद रखनी है दुबारा बोलत रहा हूँ मैं M-I-L-L-E-N-I-U-M क्यों बोल रहा हूँ बार बार? ताकि आपके माइंड में सैट हो जाए याद करने का सिर्फ और सिर्फ यही तरीका है कि बार-बार आप इनको लिखके देखिए M-I-L-E-N-I-U-M मिलेनियम आपको याद रखना है आगे बढ़ते हैं नीस आपको अच्छे से पता है तो आपको स्पेलिंग्स भी याद आपको अच्छे से पता है आप इंगलिस के अंदर पढ़ते भी हैं वोकेबलरी तो इसकी जो स्पेलिंग्स क्या हो जाएगी आपकी वी-ो-सी-ए-बी-उ-ल-a-r-y आपको याद रखना है आगे बढ़ते हैं विनेगार और विनेगर का मतलब होता है सिर्का जिसको हम एसे विनेगर आपको याद रखनी है ठीक है आगे बढ़ते हैं ट्रांक्वैलिटी जो ट्रांक्वैलिटी होती है उसका मतलब होता है स्यांती एकदम स्यांत हो ना स्यांती रखना कोई जगडा या कोई लड़ाई नहीं करना एकदम स्यांत रहना जगडा ने करना तो ट्रांक् आप याद रखिए, आगे बढ़ते हैं, उसके बाद आप काता है sacrilegious, इस sacrilegious मैं आपको पहले भी करवा चुका हूँ, जापर मैंने बताया था sacrilegious का मतलब क्या होता है, जो चीज धरम से समबंदित हो, जो चीज आपकी पवितरता से समबंदित हो, तो sacrilegious का मतलब होता और इसको बार-बार आप लिखके देखना most important है यह पता नहीं कितनी बार पुछी जा चुकी है exam के अंदर तो S-A-C-R-I-L-E-G-I-O-U-S से क्री लीजियस आप याद रखिएगा आगे देखते हैं Rhapsody Rhapsody का मतलब होता है बहुँ ज़्यादा परसन होना और खुष होना spelling क्या होगी आपकी R-H-A-P-S-O-D-Y Rhapsody याद रखिए आप R-H-A-P-S-O-D-Y Rhapsody ठीक है आगे पढ़ते हैं S-E-S यह साहद मैं आपको पहले भी करवा चुका हूँ लेकिन most important है इसलिए मैंने दुबारा से इसको repeat कर दिया है और previous year में काफी बार आपका पुछा जा चुका है तो SIEGE का मतलब क्या होता है S-I-E-G-E यह की spelling होगी S-I-E-G-E जब हम पढ़ते हैं SIEGE को तो हमें हमेश्या S-E निकलेगा फिक है SIEGE में S-E-I-G-E ऐसे निकलेगा लेकिन आपको याद रखना है पहले I आएगा फिर E आएगा तो S-I-E-G-E SIEGE मतलब क्या होता है आपकी घेरा बंदी करना रोकना इसको मतलब क्या हो गया घेरा बंदी करना याद रखिया revenue का मतलब क्या होता है आपकी I याद की income spelling क्या होगी R-E-V-E-N-U-E most important है आपको याद रखनी है R-E-V-E-N-U-E revenue R-E-V-E-N-U-E मैं बार-बार आपको repeat करवा रहा हूँ R-E-V-E-N-U-E revenue आपको याद रखना है अब देखिए next reduce आपने पढ़ा होगा R-E-D-U-C-E reduce का मतलब क्या होता है वही चीज किसी भी चीज को कम करना decrease करना तो reducible क्या होगा आपका कम करने ही होगी किसी भी चीज वो चीज जो कम करने के लायक हो तो spelling क्या हो जाएगा R-E-D-U-C-E और जो आपका E था ना वो आपका हट जाएगा और इसकी जगह आपका लग जाएगा I-B-L-E Reducible आप याद रखना R-E-D-U-C-I-B-L-E Reducible आप याद रखिएगा ठीक है आगे बढ़ते हैं Next है आपका Exclamation तो आपने Exclamation पड़ा होगा जिसको हम विस्मयादी बोदक बोलते हैं जो आपका इस तरह से लगता है Hindi के अंदर कैसे लगता है विस्मयादी बोदक चीन आपका इस तरीके से जो आपका Hey, Oh, Aray उनके बाद लगाते हैं जैसे लिखते हैं हम Hey, Oh Aray तो इन सब के बाद हम विस्मयादी बोदक लगाते हैं अगर आपको पता हो तो हिंदी मैं कराऊंगा, आपको रितनी best कराऊंगा, देखना आप, ठीक है, अभी मैं कुछ planning कर रहा हूँ, दो से तिन दिन मैं आपको पता चल जाएगा, तो आपके लिए best चीजे मैं लेकर आने वाला हूँ, याद रखिए, और बहुत जल्दी आपक याद रखिएगा, अब बात करते हैं explanation की, तो explanation का मतलब आपको अच्छे से पता है, कि किसी भी चीज़ को क्या करना, explain करना, हाना, तो explanation क्या होगा, याद कि स्पस्टिक करण देना, अब उसके अंदर हम करते क्या है, तो spelling को देखिए आप, और आपको ये spelling याद रखनी है, important है, बार बार लिखके भी देखनी है, explanation, और बार बार बोल के देखिए, आपको 100% याद हो जाएगी, इतनी अच्छी याद हो जाएगी, कि माइंड में से नहीं निकलेगी, ठीक है, तो इसी तरीके से आपको याद करना है, आगे बढ़त अब इसके अंदर जो हम गलती करते हैं यहाँ पे हम S के जिए C लगा जाते हैं, इसके अंदर ये गलती होती है, औरigent stay का मतरब होता है परमानंद, नहीं कि बहुत ही जजादा क्या आना, आनना, आप बहुत जजादा मोहित हो, बहुत जादा खुस हो आप, बहुत जजाद परमानद अगर मैं इसको तोड के लिखूँ न तो मैं क्या लिखूँङा परमानद जाना से भी जादा आनंद मिलना तो इसको बढ़ो जैता है परमानद caso c क्या होगी आपकी spell之 implic e c s t a sy होगा यहापर गलती से भी आप c मत लगा देdoingना और जो आपको मिलेगी न options उनके अंदर 100% आपको C मिलेगा तो जब हम इसको बोलते हैं तो यहाँ पर हम C लगाने की कोशी C करते हैं S की जगे लेकिन आपको याद रखना है E-C-S-T-A-S-Y होगा ठीक है S आएगा यहाँ पर C नहीं आएगा आपको याद रखना है आगे देखते हैं बीगल अब बीगल का मतलब होता है दोखा या चल करना किसी को क्या करना? डिसीव करना D-E-C-E-I-V-E डिसीव, बलीव, रिसीव अब यह भी कुछ confusion वाली spellings है मैंने आगे आपको बताई हैं हम discuss करेंगे ठीक है? तो आपको सबसे पहरे याद करना है बीगल तो बीगल का मतलब बता है किसी को दोखा या चल करना किसी को दोखा देना किसी के साथ चल करना spelling क्या होगी आपको याद रखना है B-E-D-U-I-L-E क्या हो जाएगी? B-E-D-U-I-L-E बीगल आपको याद रखना है B-E-D-U-I-L-E B-E-D-U-I-L-E बीगल और यह most important spelling है भई काफी बार आपकी पुछी जा चुकी है तो याद रखना है आगे बात करते हैं secrecy की अब इसमें भी आप सेम गलती करेंगे क्या गलती करेंगे? S-E-C-R-E यहाँ पे C की जगए आप S लगाएंगे क्योंकि जब हम इनको प्रोनाउंस करते हैं तो उस समय हमसे गलती 100% होती है यहाँ पे C की जगए हमेशा S लगाने की ही कोसिस करते हैं या फिर हम confused होते हैं तुक्का लगाते हैं तो आपके तुक्के के अंदर मैं लिख देता हूँ उपर दुबारा S-E-C-R-E-C-Y secrecy या निए C आपको याद रखना है S नहीं आएगा C आएगा S-E-C-R-E-C-Y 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 याद रखिएगा आगे बढ़ते हैं sincere अब sincere हम बोलेते ना यह व्यक्ति क्या है sincere है तो sincere का यहाँ पर जो मतलब लिया गया है वो मतलब होता है इमानदार होना तो spelling आपको याद रखनी है S-I-N-C-E-R-E क्या होगी sincere S-I-N-C-E-R-E आप याद रखिएगा अब बात करते हैं tariff की tariff अब यहाँ पर जो गलती होगी हमसे वो यह होगी T-A-R-I-F सिर्फ हम एक F लगा के रुख जाएंगे ठीक है तो यहाँ पर एक F नहीं आएगा यहाँ पर आएगे आपर दो F T-A-R-I-F tariff जैसे यह ओफ होता है ना एक तो आपका O-F होता है सिमा सुल्क या फिर आप सिर्फ वोर सिर्फ सुल्क भी याद रख सकते हैं ठीक है क्या हो जाएगा tariff यान की सुल्क देना आगे देखते है leopard अब leopard का मतलब हर किसी को पता है क्या होता है तेन दुआ तो spelling आपको 100% याद रखनी है पुछी जा चुकी है L-E-O-P-A-R-D leopard L-E-O-P-A-R-D आपको याद रखनी है L-E-O-P-A-R-D leopard आपको याद रखनी है और यह most important spelling है याद रखिएगा आगे बढ़ते हैं आगे बाद करते हैं mattress की mattress का मतलब होता है आपके गद्दे हम बचाते हैं मैट इसको हम M-A-T मैट लिखते हैं मैट मलब क्या होता है बज़ो बिचाने के आती है ना आपका क्या बोलते हैं उसको हम mattress गद्दा टाइप तो इसको matter ठीक है तो इसको हम लिखेंगे mattress गद्दा अब क्या spelling होगी आपकी M-A-T-R-E-S डबल-T लगेगा और डबल-S लगेगा आपको फिर से लिख देता हूँ मैं आपके सामने M-A-T-R-E-S देखिए मैं बताने को तो सिर्फ एक बार बताके और जल्दी से जल्दी वीडियो को खतम भी कर सकता हूँ मुझे क्या फ्रक पड़ना है मैं इसलिए ही बता रहा हूँ मैं आपके साथ आपसे ज़्यादा भी आड़ वर्क कर रहा हूँ ठीक है डेले रात को एक बजे उठता हूँ आपके लिए मैं टर रड़ी करता हूँ रात को 10-10.50 बजे 11 बजे के आसपास तो मैं सोता हूँ तो कभी 2 गंटे और कभी 3 गंटे सोबाता हूँ मैं 24 गंटे के अंदर और ये सारी मेनत मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूँ तो आप इन चीज़ों को समझ ये जितनी मैं करता हूँ ना उससे ज़्यादा करना बनता है आपका तो इसलिए मैं इनको बार-बार लिखके भी इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको याद करने का मैं तरिक्का बता सकूँ प्लीज आप समझ ये परना जिस दिन आप exam देके निकलेंगे न जो चीज हम पढ़ चुके होते हैं उनको गलत करके आते हैं तब हम पेपर में भाहर होते हैं इन चीजों को आप याद रखेगा तो मैक्सिमम से मैक्सिमम चीजों को रिवाइस करने पे आप ध्यान दीजिए ठिक हैं तो मैट्रेस क्या होगा आपका म अ डबल टी आर इडबल एस और इसका मतलब होते है गद्दा आप याद रखेगा आगे बढ़ते हैं नूसेंस न यू आई यहापे भी गलती क्या होगी आप सी की जिगए एस लगाएंगे लेकिन क्या लगेगा सी लगेगा आपको याद रखेगा है नूसेंस न यू आई और इसका मतलब होते है बादा यानकि कोई बीच में क्या आना डिफिकल्टी आना कोई कठिनाई आना ठीक है कोई प्रोबलम आना बीच की अंदर ठीक है यानकि एक प्रकार की अवरोध उत्पनोना तो इसको बलताता है नूसेंस न यू आई मैं उपर लिख देता हूँ N-U-I-S-A-N-C-E फिर से लिख देता हूँ N-U-I-S-A-N-C-E नूशेंस आपको याद रखना है आगे बढ़ते हैं मेगर ठीक है मेगर का मतलब होता है कम होना यानकि अलप मातरा में इस मातरा में अलप मातरा के अंदर और स्पेलिंग क्या होता है आपका कम होना है कि अलप मातरा के अंदर होना कम मातरा में होना आप याद रखिएगा तो M-E-A-G-R-E आपको याद रखना है आगे बढ़ते हैं कैटालोग अब कैटालोग का मतलब होता है पुस्ती का विवरन या फिर आप सुची भी बोल देते हैं क्या बोल देते हैं किसी भी चीज की सुची बनाना तो उसको बल देते हैं कैटालोग के स्पेलिंग क्या होगी आपके C-A-T-A-L-O-G-U-E C-A-T-A-L-O-G-U-E C-A-T-A-L-O-G-U आप याद रखिएगा आगे बढ़ते हैं कंपेर अब आपको कंपेर की स्पेलिंग तो याद होगी C-O-M-P-A-R-E यह तो आपको याद होगी तो यहाँ पे जो E है न वो आपका हट जाएगा और E की जगह है क्या लग जाएगा A-B-L-E कंपेर एबल C-O-M-P-A-R कंपेर एबल यहाँ कंपेर करने के लायक ठीक है इनके तुलनात्मक तो कंपेर एबल क्या हो जाएगा C-O-M-P-A-R-E-B-L-E तो आप तोड़ कर इसको बढ़ सकते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं अब देखिए आपको सामने दो वर्ड है एक तो कंप्लिमेंट है और एक आपका कं क्या है अब नर्मल सी वाद है 30 के अंदर अगर आप कितना जोड़ देंगे कितना जोड़ देंगे जब आप 60 जोड़ देते 90 बन जाता है ना तो क्या बोलेंगे आप पूरक को बोलते है जब जो एंगल होते है उनका जब सम क्या होता है 90 हो जाता है तो पूरक क्यलाता है और संपूरक क्यालाता है, जब दोनों का संप 180 डिगरी हो, तो मैं कोसिस करूँगा, अब जल्दी ही हो सकता है, मैं आपको बता देता हूँ एक बार, तो कुछ चीज़े मैं आपके लिए कर रहा हूँ, ठीक है, तो अगर वो चीज़े पोसिबल हो जाती है, तो मुझे कुछ करने वाले लोग मिल जाएंगे, और उसके वो जैसे मैं कोसिस करूँगा, कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा सब्जेक्ट आपके करा पाऊं, तो अब हमने सिर्फ सोसल साइन्स, साइन्स और हम क्या कर रहे हैं, इंगलिस कर रहे हैं, तो देखिए, यहाँ पे कॉम्प्लिमे क्या होगा, याँनकी पूरक, जैसे मैंने 30 का पूरक कौन पुछा, क्या पता हैंगे, 60 होगा, क्योंकि दोनों मिल के क्या बन जाते हैं, आपके 90, इसी तरह सम पूरक होता है, जब दो कौन जो होते हैं, दो इंगल जो होते हैं, उनका सम जब 180 डिगरी होता है, ठीक है, आपको सेम सेम सी लग रहे होंगी, लेकिन इनके स्पेलिंग्स में अंतर है, बोलने के तरिके में अंतर है, तो देखिया आप, डिसीव, D, E, C, E, I, V, E, तो डिसीव का मतलब क्या होता है, किसी को दोखा देना, D, E, C, E, I, V, E, डिसीव, यानकी दोखा देना, और एक होत करना, डिसीव, D, E, C, E, I, V, E, डिसीव मतलब दोखा देना, और एक होता है आपका believe, और believe का मतलब क्या होता है, विश्वास करना, तो इसका होगा B, E, L, I, E, V, E, इसके अंदर E नहीं आएगा, यह वाला E, जैसी यहाँ पे और यहाँ पे आ रहे हैं, यह नहीं आएगा अगर आप इनको कम से कम, अगर आप मेरी मानते हैं ना, तो कम से कम 5 से 6 बार एक spelling को आप लिखना, और हो सकता है, तो मोटे मोटे अकसरों के अंदर लिखना, मोटे words में लिखना, ठीक है, वो चीज़ें आपके mind में ज़्यादा अच्छी छपेंगी, इन चीज़ों को आप आपके दो होते हैं, एक तो C-A-N-V-A-S, एक सिंगल S आएगा, और एक आपका C-A-N-V-A-S, कनवास, और दोनों spelling आपकी सही है, तो एक का मतलब होता है, जो निच्चे वाला है, C-A-N-V-A-S, इसका मतलब होता है, पाल, या तिरपाल, जो हम बिखाते हैं, अपने गरों म जिसके अंदर डबल एस आ रहा है, तो यह होता है, आपका वोट मांगना, और जिसमें सिंगल S आ रहा है, C-A-N-V-A-S, इसका मतलब होता है, ताल, मतलब पाल या तिरपाल, ठीक है, तिरपाल, और यह कनवास, C-A-N-V-A-S, कनवास, इसका मतलब होता है, वोट मांगना, यह बहुत ही most important spelling है, काफी बार आपकी पुछी जा चुकी है, E-N-D-E-A-V-O-U-R, दुबारा लिख देता हूँ, E-N-D-E-A-V-O-U-R, याद रखिएगा आगे बढ़ते हैं, उसके बाद आता है आपका fullness, अब यहाँ पर जो हमसे गलती होगी न, यहाँ पर हम double L की जगए single L लगा देंगे, F-U-L और N-E-S-S, ऐसे कर देंगे हम, लेकिन यहाँ पर आपका double L आएगा, आपको याद रखना है, fullness, F-U-L-L, N-E-S-S, और fullness का मतलब होता है, परिपूरण, यहाँ किसी भी चीज़ का complete होना क्या कहलाएगा, आपका fullness कहलाएगा, उसके बाद आता है आपका Goddess, और Goddess का मतलब होता है, देवी आपको पता है, God, Goddess, तो G-O-D-D-E-S, आपको याद रखना है, G-O-D-D-E-S-S, G-O-D-D-E-S-S, आपको याद रखना है, आगे बात करते हैं, Mosquito, अब Mosquito के बारे मास, आरे किसी को पता है क्या होता है, मच्छ, spelling आपको याद रखनी है, M-O-S-K-U-I-T-O, Mosquito, M-O-S-K-U-I-T-O, Mosquito, ठीक है, आगे बात करते हैं, Ingredient, Ingredient का मतलब होता है, घटक, यार्कि वो चीज़ जो काफी चीज़ों से मिलकी बनी होती है, या आप इनको डालते हैं, जब हम खाना वाना बनाते हैं, तो Ingredient, यार्कि घटक, तो I-N-G-R-E-D-I-E-N-T, क्या हो जाएगी, इसकी spelling हो जाएगी, दुबारा लिख देता हूँ मैं, I-N-G-R-E-D-I-E-N-T, Ingredient, आपको यह spelling याद रखनी है, most important है, I-N-G-R-E-D-I-E-N-T, Ingredient, I-N-G-R-E-D-I-E-N-T, Ingredient, आप याद रखिएगा, आगे बढ़ते हैं, next उसके बाद है आपका wasteful, अब देखिए, इसके अंदर last में सिर्फ और सिर्फ क्या आ रहा है, आपका single L है, बस यही आपको याद रखना है, wasteful के अंदर double L नहीं आएगा last में, ठीक है, ऐसा नहीं लिखा जाएगा, W-A-S-T-E-F-U-L, डबल L नहीं आएगा, आपका single L आएगा, wasteful, W-A-S-T-E-F-U-L, wasteful, W-A-S-T-E-F-U-L, wasteful, फिजूल खर्ची, ठीक है, आगे बात करते हैं, corporate, तो corporate हर किसी को पता है, क्या होता है, सायोग देना, आपको spelling याद रखनी है, C-O-P-E-R-A-T-E, यह तो easy spelling है, लेकिन आपकी previous year है, पुछी जा चुकी है, इसलिए मैंने आपको दिखा दिये, आगे बात करते हैं, necessity की, तो necessity का मतर होता है, आउसकता, और यह spelling आपकी काफी बार पुछी जा चुकी है, मैंने 4-5 बार तो इसको मैं देख चुका हूँ, आप समझ सकते हैं, कितनी important है, आपको याद रखनी है, N-E-C-E-S-S-I-T-Y, आपको याद रखनी है, N-E-C-E-S-S-I-T-Y, मैं फिर शे लेकिता हूँ, N-E-C-E-S-S-I-T-Y, necessity, आप याद रखिएगा, आगे बढ़ते हैं, evidence, evidence, E-V-I-D-E-N-C-E, ठीक है, evidence, E-V-I-D-E-N-C-E, evidence, evidence का मतर होता है, प्रम याद किया देना, एक तरह से सबूत देना, क्या कहलाएगा, आपका evidence कहलाएगा, E-V-I-D-E-N-C-E, evidence, प्रमान, सबूत होना, किसी भी चीज का सबूत होना, ठीक है, evidence, आगे बढ़ते हैं, relief, तो relief का मतलब होता है, किसी को राहत देना, जैसे हमने believe पड़ा था, तो यह आ receive, यह दोनों एक तरह से लिखे जाते हैं, यादिकर receive, R-E-C-E, I-V-E, receive होता है, और deceive, D-E-C-E, I-V-E, क्या होता है, आपका deceive होता है, तो इन spellings में आप confuse मत होना, यह बोलने में एक जैसे लगते हैं, लेकिन spellings इनकी अलग है, believe में B-E-L-I-E-V-E, believe, relieve क्या होगा, R-E-L I-V-E, क्या हो जाएगा, आपका deceive हो जाएगा, ठीक है, तो देखिए, यह आपकी 15, क्या थी, 50, यानकी 50 आपकी spellings थी, जो आपकी previous year हैं, और most most important है, तो इनको आप please बार-बार revise कीजिएगा, इनसे बार आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है, मेरी बात का आप यकिन कीजि मुझे motivation मिले, और मैं आपके लिए इससे भी अच्छे से अच्छा जो content है, वो लिकरा सकूँ, तो आज की session में सिर्फ इतना ही, आज के लिए आपका thank you, धन्यवाद